नमस्कार, सितारा क्लासेज के यूटूब प्लेट्पूम पे आप सभी का स्वागत है हम लोगों ने वेदिक सब्यता के अंतरगत अलगलग पार्टों को अलगलग भागों में पिछे के कक्षाओं में पढ़ा है जिन विद्यारतियों ने अभी-अभी इस चैनल पे विजिट किया है वो पिछे के वेदिक सब्यता के जो क्लासें है वो पिछे जाके पढ़ सकते है और जो विद्यारती आपके अपने इस सितारा क्लासेज की यूटूब चैनल पे अभी- अपने इस point को आगे बढ़ाते हैं और इसी point के अंतरगत हम लोग आज कुछ महत्व अपन तत्यों के बारे में बात करेंगे और कुछ एक जैसे यग बताऊंगा मैं और उसके बाद में देवताओं के बारे में बात करेंगे देवताओं का डिवाइडेशन किस प्रकार से क्या गया था तो मुक्यम के देवताओं की भी बात करेंगे और महत्व अपन तत्यों की ये दो-तिन क्लासे रहेगी इसके अंतरगत हम लोग वो सभी तत्यों तक पहुंचने की कोसिस करेंगे जो तत्यों आभी तक या तो प्रीक्षया की दस्टी से महत्वपूर माने गए हैं या किसी प्रीक्षया में पूछे गए हैं तो चलिए आज का अपना पॉइंट है यग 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 वेदिक काल में मुक्यत तीन यगों की चर्चा की गई है जिसमें पहला यग है राजश्वय यग राजश्वय यग है ये राजा के राज्य विश्यक के समय किया जाता था कब किया जाता था राज्य विश्यक के समय किया जाता था यानि जब किसी राजकमार का राज्यवशेक होता था उस समय कौन सा यग किया जाता था राज्वेयग किया जाता था ठीक है राज्यवशेक के समय ठीक है दूसरा है वाज्वेयग वाजपय यग है उसमें क्या होता था रत दोड होती थी और रत दोड में जो राजा सबसे ज़्यादा या सबसे पहले किसी राजा का रत आगे निकलता था वो अपने आपकी क्या दर्शाता था स्रेश्टा दर्शाता था क्या दर्शाता था स्रेश्टा अपने आपको सक्ती साली स्रेश्टा या रत दोड में क्या दिखाता था अपने आपको सर्वे अपरी दिखाता था इसके अंतरगर वाजपय के अंतरगत क्या होता है रत दोड होती थी रथ दोड़ क्या होती थी? रथ दोड़ होती थी और राजा अपने आपको क्या दर्साता है? स्रेश्ट पिकाता है राजा अपने आपको स्रेश्ट दिखाता है क्या दिखाता है? स्रेश्ट ता अपने आपकी पर्दसित करता है तीसरे प्रकार का यह गए अस्वे मेग यग अस्वे मेग यग अस्वे गार्थ घोड़ा तो इस यग के अंतरगत क्या होता है? कि घोड़े को चोड़ा जाता है क्या चोड़ा जाता है? घोड़े को चोड़ा जाता है चितने चेतर में घोड़ा गुम के आता है जहां तक घोड़े के पदचिन होते है वो चेतर तक उस चेतर तक और जिस राजा ने घोडे को छोड़ा है, वो चेतर उसके कबजे में आ जाता है, ठीक है? वो चेतर उसके अधिन हो जाता है, तो अस्वे में एक यग है, वो अपने आपको दिगविजे का परतिक मानता है, क्या मानता है? दिगविजे का, ठीक है? किस प्रकार क पूरा क्या माना जाता है उस राजा के अधीन माना जाता है अगर उस घोड़े को यानि अस्वे में के अंद्रगत जिस घोड़े को पकड़ लिया जाता है उस घोड़े को पकड़ने वाले वेक्ति के साथ क्या किया जाता है युद किया जाता है और अस्वे में के घोड़े घोड़ा जितने चेतर में घूम किया जाता है और उस क्या चेतर उसका माना जाता है उस घोड़े को बाद में क्या किया जाता था बली दी जाती थी क्या दी जाती थी बली दी जाती थी ठीक है तो ये तीन यग है ये मुख्य परकार से और वेदी काल में परमुक थी उसके ब पातकरे इंप पर्मुख देवताओं की तो रिगवेह में 33 चर्चा की गई या इन देवताओं की संक्या कितनी बताएगी जिनका अलग अलग स्तान भी निर्धारित किया गया है उसमें हम लोग यहां पर मुख्य मुख्य देवताओं के बारे में बात करेंगे जैसे पर्तम स्तान पर बात करें तो अंत्रिक्स के देवता यानि ऐसे देवता जो अंत्रिक्स में निवास करते थे या ऐसे देवता जिनका वाश है वो अंत्रिक्स था जिनका वाश है वो क्या था अंत्रिक्स था तो इसमें मुख्य तै इंद्र का नाम आता है मुरुत का नाम आता है रुद्र का नाम आता है वायू का नाम आता है पर इंदर के लिए लगभक 20012 Premier Score आपक्रियोग वेध में किया गया है ठीक है इंदर का स्थान कोनषा था अंत्रीक्स था ही ध्यां रगणा क्योंकि काफी बार कूछ है इंदर का स्थान है वो कहां पर था अंत्रीक्स था मरुद्थ ठीक है, उसके बाद में बात करें रुद्र, बात करें वायू, वायू का स्थान भी कहां पर था, अंत्रिक्ष में था, वायू देवता है, उसका स्थान कहां पर था, अंत्रिक्ष में था, ठीक है, वायू परजन्ने, परजन्ने और त्रिताप्य, इनका स्थान कहां पर निर्धारित किया गया है रिग वेदूं के इनसार देवताओं का इंदर, ध्यां रगना इंदर, मुरूत, वायू, रुद्र ये चार तो आपको याद रखनी रखनी, इंदर, मुरूत, रुद्र और वायू, ये चारों देवताओं का मुक्के स्थान कहां पर निर्धार्ट किया गया है, अंत्रीक्स में निर्धार्ट किया गया है, दूसरे स्थान पर हम लोग बात करें, तो आता है आकास, यानि ऐसे देवता जिनका निवास्तान आकास में था या इन देवतां को आकास वासी देवता भी कहा जाता है, यह देवता क्या थे, आकास में निवास करते थे, यहाँ पर मुक्खे देवता है, जैसे सुरिये, सुरिये का स्थान कहां पर है, आकास में, कहां पर है, आकास मे जैसे धोस, धोस का अस्पान कहाँ पर है, आकास में, मित्तर, मित्तर और उसके बाद में पुष्ण, पुष्ण, उसके बाद में विश्णू, इन देवतां पे दोनों पे ध्यान रगना भी, विश्णू और पुष्ण पे, यानि विश्णू का निवास्तान कहाँ है, आकास, पुष्ण का निवास्तान कहाँ है, आकास, क्योंकि पुष्ण है, वो रिगवेदिक काल कमें, रिगवेदिक काल में क्या था ये, सुद्रू का प्रमुक्देवता था और बाद में उत्रवेदी काल में धिरे धिरे इसने किस का अस्तान ले लिया इसने पस्वों का अस्तान ले लिया और बाद में किस का प्रमुक्देवता हो गया पस्वों का प्रमुक्देवता हो गया ठीक है उसके बाद में आदित्य आदित्य उसक इन देवताओं का जो स्तान था वो कहाँ पर था आकास में था ध्याँ रखना सुरिये धोष मितर पुष्ण विश्णू आधित्ये सेवित्रे और अश्वन इन देवताओं का जो निवास था वो कहाँ पर था इन देवताओं का निवास था आकास में था ठीक है उसके बाद में पर्थ्वी वासी देवता यानि दर्थी वासी देवता या पर्थ्वी पे निवास करने वाले पर्थ्वी के देवता पर्थ्वी के देवता पर्थ्वी के देवता उन्हें बात आता है अगनी अब यहाँ पर ध्यान देना आगे की देवता यहां बार मैंने बताया था कि इंदर इंदर है किस परकार का देवता है अंत्रिक्स देवता है किस परकार का देवता है अंत्रिक्स का देवता है इंदर के लिए और रिगवेद में कितने बार इंदर सब्धगा परियोग किया गया है तो औग दे जो समझस्चिय बिठाने वाला जो देउता था वो कौन सा था अगनी था तो अगनी किस प्रकार का देउता है पर्त्वी वासी देउता है ठिक है सम के उसके बाद थे पर्त्वी और ब्रैस्पति ठीक है, ये सभी के सभी देवता है, वो किस परकार के देवता है, पर्त विवासी देवता है, तो ध्यान रगना है यहाँ, ठीक है, उसके बाद में अगला पॉइंट है रिन, अगला पॉइंट है रिन, यानि एक मनुश्य के जीवन में तीन परकार के रिन होते हैं, कितने प जिसे कहा जाता है देवरेन दूसरा होता है रिशी रिण यानि रिशी ओं के परती रिशी रिण और तीसरा होता है पितर रिण ठीक है रिणों में सबसे महत्व कुन रिण कुन सा होता है पित्र रिणों होता है और पित्र रिण करता कुन नहीं होता ग्रैस्ट आश्रम ग्रेन करने तक पूर्णे नहीं होता तो पित्र रिणों में कुन से आश्रम का महत्व कुन योगदान होता है ग्रैस्त आश्रम बेखा योगदान होता है और आश्रमों में या आश्रमों में सबसे महतोपन यह आश्रम कुन सा मानग है ग्रैस्त आश्रम मानग है क्योंकि हम लोगों ने चार आश्रमों की चर्चा की थी तो चार आश्रमों में तीन अन्य जो आश्रम है वो किस एक आश्रम प्राधारित होती है, घैस्त आश्रम प्राधारित होती है, ठीक है, एक बार के लिए देख लो, यानि यग, यगों की हम लोगों ने मुखे थे, तीन यगों की चर्चा की है, राज्वे यग, राज्य विश्य के समय किया जाता है, राज्वे यग में रत विजे घोशित करने के लिए घोड़े को छोड़ा जाता है। उसके बाद में हम बात करें रिक वेद के देवताओं की तो रिक वेद में कितने देवताओं को उलेग मिलता है। पर्थवी अगनी शोंग अगनी शोंग पर्थवी और ग्रैस्पति और रिन कितने प्रकार के बताएगे रिन तीन प्रकार के बताएगे देवरिन रिशी रिन और पित्र ठीक है उसके बाद में महतवपन तथ्य आज के शुरू करते हैं यह लगभग अपने मुख्या मुख् पूरी करवादी है अब exam की द्रश्टी से महतोगोन तत्य है क्यूंकि लगभग exam ओंवे यहां से क्यूशन उड़ता है तो हम लोग बात करते हैं वेदिक काल में कि जो परनाली थी वो किस परकार की परनाली थी तो वेदिक काल की जो साशन पढ़नाली थी वो राज तंत्रात्मक थी किस परकार की थी राज तंत्रात्मक ठीक है वेदिक काल की जो साशन पढ़नाली थी वो किस परकार की थी राज तंत्रात्मक पढ़नाली थी ठीक है उसके बाद में वेदिक काल में तीन समीतियों का उलेग मिलता है ठीक है तीन समीतियों का उलेग मिलता है तो समझने की कोशिश करना वो समीतियां कौन-कौन ची थी विद्धत सभा और समिति विद्धत सभा और समिति विद्धत ज्यान देना यहां तिनों में देदे की सबसे प्राचिन समिति कौन सी है तो यहां पर सबसे प्राचिन समिति थी वो किस प्रकार की थी विद्धत थी प्रारम में किस प्रकार की सबसे प्राचिन समिति थी विद्धत थी बाद में अथरवय वेद में दो समितियों का और उलेग मिलता है सभा और समिति का तो विद्धत है यह किस प्रकार की है सबसे प्राचिन सहस्ता है सहस्ता या समिति विद्धत है मुखिश्परकार किया है सबसे प्राचिन सहस्ता है ठीक है विद्धत है विद्धत है वो सबसे प्राचिन समितिया सहस्ता है ठीक है उसके बाद में बात करें हम लोग शवागी ठीक है सबसे प्राचिन समितिया सहस्ता है सबसे वो स्रैष्ट और सब्रहंत लोगों की सहस्ता थी सभा स्रेश्ट और सब्रहंत लोगों की सेस्ता थी यानि इसमें राजा के जो नजदी की या मुख्य पदा अधिकारी नजदी की या मुख्य पदा अधिकारी होते थे वो सभा में भाग लेते थे सभा में केवल पुरूश भाग लेते थे केवल पूरुश भाग लेते थे यानि सभा में महीलाओं को परवेश वर्जित माना गया था या महीलाओं को परवेश नहीं दिया गया था ठीक है तो सभा में स्रेश्ट और सब्रांत लोगों की सेस्ता थी केवल इसे पूरुश भाग लेते थे ठीक है? यानि किस प्रकार की सहस्ता थी? ये स्रेश्ट और सब्रहांत लोगों की सहस्ता थी, मुख्य लोगों की सहस्ता थी उसके बाद में है समिती, ये केंद्रिये राजनितिक सहस्ता थी केंद्रिये राजनितिक सहस्ता थी ये किस प्रकार की थी? केंद्रिय राजनितिक सहस्ता थी, इसमें सामाने जनता भी भाग लेती थी, यानि जनता जन के अंतरगत या राष्ट्र के अंतरगत आने वाले सामाने जनता थी, वो समिति में भाग ले सकती थी, वो समिति में क्या कर सकती थी? भाग ले सकती थी, और यानि समिति ये वो सामाने जनता का क्या करती थी? परति मी दित्वय करती थी, ठीक है? महिला और पुरूश दोनु भाग लेते थे इसमें महिला वे पुरूश दोनु भाग लेते थे यहने इसमें क्या है महिला और पुरूश इसमें तो केवल पुरूश शबा में केवल पुरूश भाग लेते थे केवल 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 पुरूश ही भाग लेते थे जब की समीती में महीला और पुरूष दोनों भाग लेते थे और समीती है वो राजा के चुनाओं में भी क्या करती थी सयोग करती थी यह अपना वर्चस्वे दिखाती थी तो राजा को चुनने में भी सयोग करती थी राजा को चुनने में भी समीती के सदस्यों का क्या रहता था सयोग रहता था ठीक है राजा को चुनने में भी समीती के लोगों का क्या रहता था सयोग रहता था उसके बाद में इसके एक अध्यक्स यहा समीती के अध्यक्स को क्या कहा जाता था इशान कहा जाता था, क्या कहा जाता था, अध्यक्स को क्या कहा जाता था, समीति के अध्यक्स की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पर, समीति का जो अध्यक्स होता था, वो इशान कहलाता था, क्या कहलाता था, इशान कहलाता था, ठीक है, क्या कहलाता था, इशान कहलाता था, तो यहां से थोड़ा सा ध्यान रखना कि यहां से काफी बार क्यों से आए हैं। विदत विदत है वो वेदिक काल की सबसे प्राचिन सहस्ता थी। सभा स्रेष्ट वैस सब्रहांत लोगों की सहस्ता थी। यानि इसमें राजा के पर्मुकुपदा दिकारी भाग ले सकते थे। राजा के नजदी की लोग भाग लेते थे। यानि जिनको अनुमती प्राप्ती वो लोग ही यहां पर भाग ले पाते थे। इसमें यानि सभा में केवल पुरुष भाग लेते थे। समीति, केंद्र ये राजनितिक संस्ता थी, यानि एक बड़ी संस्ता थी केंद्र के आधार पर, सामाने जनता इस में क्या कर सकती थी, भाग ले सकती थी, ठीक है, महिला वा पुरुष दोनों भाग लेते थी, राजा के चुननिन, राजा को चुननिन में ये संस्ता क्या करती की श्योग करतीती उर समीति का अद्यक्स क्या होता था अद्यान देना ये जू सेचता है सभा वह समीति सबाव है समिती इनका उलेक किस में मिलता है अथरवय वेद में मिलता है किस वेद में मिलता है अथरवय वेद में मिलता है ध्यान देना अथरवय वेद में इसका उलेक मिलता है और अथरवय वेद में एक बात पताए गई है कि इन दोनों से स्थां को परजापती की जुडवा पुत्रियां का गया है जुडवा पुत्रियां का गया है ठीक है जुडवा पुत्रियां का गया है तो ये किसकी दो जुडवा पुत्रियां बताएगी है इसको परजापती की दो जुढ़वा पुत्रियां बताएगे सभा और समीती को यहाँ पर ध्यान देना विदत अलाग है विदत का इसमें किसी परकार का कोई नाम नहीं दिया गै सभा और समीती का उलेक है वो अ थर्वेवएद में किस परकार से मिलता है परजा पते की दो जुड़ुआ पुत्रियों के रूप में मिलता है ठीक है उसके बाद में देखते हैं next उसके बाद में है देखूं हम लोगों ने पीछे के पॉइंट में महावारत भी पड़ा था क्या पड़ा था महावारत और जिन लोगों ने महावारत देखी है वहाँ पर तो ये वैसे भी उसको याद होगा महावारत में उलेक मिलता है सुमेरू परवत का कौन से परवत का सुमेरू परवत का महावारत में कौन से पर्वत का उलेक मिलता है सुमेरू पर्वत का उलेक मिलता है और इस पर्वत पर 6 माय का दिन और 6 माय की रात बताई गई है यानि 6 माय का दिन वे छे माहे की रात ऐसा है कभी कि उस न सब पूचा जा सकता है कि किस परवत पर या महा भार्त के उनसार किस परवत पर छे माहे का दिन वज़ चे माहे की रात होती है तो सुमेरू परवत पर 6 माहे का दिन और 6 माहे की रात होती है ठीक है उसके बाद में एक इरानी गरंथ है इरानी गरंथ है जेंद अवेस्ता बहुत महतों पून तत्य है याद रखने एक्जाम की दर्ष्टी से काफी महतों पून रहते हैं तो ये चीज़े मैं आपको करवा रहा हूँ तो जेंद अवेस्ता जेंद अवेस्ता गरंथ है कि आर ये लोग थे यानि जैंद अवेस्ता कहा का गरंत है इरान का गरंत है इरान का गरंत है जिसमें रिगवेद से समंधित या हम कहें रिगवेद में जिस परकार की सुक्ती है वैसे ही सुक्तियां कि इसमें मिलती है जैंद अवेस्ता में मिलती है इसी कान रिगवेद का समकालिन गरंत भी का जाता है इसको इसको क्या का जाता है रिगवेद का संकालेन गरंद भी का जाता है और जैंद अवेस्ता है वो ये बात कहता है कि आर ये है आर ये है वो कहां के रहने वाले थे तो जैंद अवेस्ता के अमसार आर ये बैक्टेरिया के निवासी थे कहां के निवासी थे गरंद जेंद अवेस्ता के अनुसार और ये लोग बैक्टिरिया की निवासी थे ठीक है और इस गरंद की तुलना या हम कहें तादा तम्य किस गरंद से किया जाता है किस भारत के प्राचिन गरंद से किया जाता है या किस भारत के प्राचिन वेद से किया जाता है तो रिगवेद से किया जाता है किस से किया जाता है रिगवेद से किया जाता है ध्यां रखना है ठीक है उसके बाद में स्राद परता अगला है स्राद परता देखो स्राद परता स्राद परता है वो दत्यात्रे रिशी हुआ था, कौन हुआ था, दत्यात्रे, दत्यात्रे रिशी हुआ था, और इन दत्यात्रे जी का एक पुत्तर था, जिसका नाम था, दत्यात्रे जी का पुत्तर था, जिसका नाम था नीमी, क्या नाम था, नीमी, नीमी ने स्राध परता शुरू के थी, ठीक है क्या किया था स्राद परता यानि मरने के बाद में जो बाद में कवों बगरं को जो भोजन करवाय जाता है ठीक है तो वो स्राद परता है वो किस ने सुरू किती थी वो किती दता त्रेजी का पुतर था किस कौन था नीमी था और नीमी ने क्या किया था स्राद परता उसके बाद में कुछ एक सबद आते हैं, जैसे हम लोग ब्रह्म वरित पड़ते हैं, या आर्या वरित पड़ते हैं, या मद्या देश पड़ते हैं, ये कौन सा चेतर था? ये कौन सा चेतर था? तो बात करते हैं ब्रह्म वरित या ब्रह्म वरित या आर्या वरित या आर्या यह ब्रमवरित या आर्यावरित या ब्रमवरित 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 कि मद्य का जो भाग था वो क्या कहलाता था वेदिक काल में आर्या वर्तिया वर्मव्रित कहलाता था उसके बाद में हैं मद्य देश मद्य देश सरस्वती और गंगा सरस्वती वे गंगा के मद्य आता था मद्य देश, सरस्वती और गंगा नदी के मद्य का जो भाग था वो क्या कहलाता था? मद्य देश कहलाता था सरस्वती वे गंगा के मद्य सरस्वती वे गंगा के मद्य का भाग था? वो क्या कहलाता था? मद्य देश कहलाता था अब ध्यान देना एक बात का आर्ये लोग सबसे पहले सिंदु नदी के किनारे आके बसे थे और फिर वो धीरे धीरे बढ़ते गए आगे बढ़ते गए और आगे बढ़ने के बाद इनकी एक पवित्तर नदी हुई जो सरस्वती थी कौन सी नदी थी सरस्वती नदी थी और सरस्वती नदी के किनारे हम लोग अपने प्राचिन वेद रिगवेद की रचना मानते हैं ठीक है उसके बाद हम बात करें कि रिगव गांगा नदी तक बढ़ गय थे हैं लेकिन ये भी ध्यान देना आर ये लोग या वेदिक सबेता की लोग गंगा नदी के पस्चिम भागता की शिमित रहे थे नहीं कि उन लोगों ने गंगा नदी को क्रोस किया था यानि वो लोग पुर्वी भाग में नहीं गए थे तो इस गंगा नदी के पस्चिम भागद। ठीक है। उसके बाद में आगे देखते हैं। जाती थी उसके लिए नहीं आए है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। बली। ठीक है। रीगवेद में बली क्या था? कर था। ठीक है। रीगवेद में बली क्या था? कर था। और वेदिक काल में कर है, वो नगत पैसे के रूप में नहीं लिया जाता था। किसके रूप में लिया जाता था? अन के रूप में लिया जाता था। अन के रूप में लिया जाता था। अन के रूप में लिया जाता था। ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना। अब वेदिक काल में जो व्यक्ति जनता से कर इकटा करता था। संग्रे करता था। बली हर्थ का जाता किया कई जाता था कर इस कर को इकटा करने वाला क्या आता था ध्याद देना प्रस्च जिक्ड जो है भली एक कर है कर किस के रूप में लिया जाता था अन के रूप में लिया जाता था, कर इकटा करने वाला वेक्ति क्या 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 आता था, बली हर्त क्या आता था, ठीक है, उसके बाद में बात करें, स्रिद्ध, स्रिद्ध, व्रात, व्रात, स्रिद्ध व्रात वे गण, गण, गण सबत आगे, मोरिय काल में भी पढ़ेंगे हम लोग, और महाजन पद्यकाल में भी गण सब्दाएगा लेकिन यहाँ पर गण सर्द, व्रात और गण ये रिगवेद काल में सेना की इकाईयों के नाम दे क्या थे? सेना की रिगवेद काल में सेना की काईयों के नाम थे किसके नाम थे? सेना की इकाईयों के नाम थे सार्द, व्रात, गण किसके नाम थे? सेना की इकाईयों के नाम थे पूर्चरीशू पूर्चरीशू पूर्चरिशनु ये एक यंतर था क्या था एक यंतर था जो किसके लिए आता था ये क्या कामाता था ये यंतर ये यंतर कामाता था दुर्गों को गिराने के लिए यानि ये पूर्चरिशनु क्या था एक यंतर था किसके कामाता था दुर्गों को गिराने के काम आता था दुर्गों को गिराने के काम आता था अब यहां पर ध्यान देना कि किस देवता को दुर्गों को गिराने के वाला देवता कहा गया है तो किसको कहा गया है? इन दुर्गों कहा गया है उसके बाद में कुछ एक सवद है जो हम लोग नेक्स कक्षिया में भी पड़ेंगे यहां भी हम लोग कुछ सब्दों की व्याक्या करेंगे जैसे पुरोहित पुरोहित अब हम लोग पेचे सिंदू के सब्देता पड़ गया थे इसे पहले सिंदू सब्देता पड़ गया थे वहाँ पर एक पुरोहित सब्द का भी प्रियोग किया था लेकिन वहाँ पर पुरोहित सब्द का प्रियोग किया था परसासन का संचालन करने के रूप यानि वहाँ पर हम लोग प्रोहित सब्द है यानि हम लोग लोग ने दो भागों बांटा था एक दुरुग टिला था और एक क्या था जन सामाने था दुरुग टिले से सासन का क्या होता था संचालन होता था समझना इस बात को दुरुग टिले से सासन का क्या होता था संचालन होता था और सिंदू सबेता में सासन का संचालन करने वाला वेक्ति क्या कलाता था? प्रोहित कलाता था सिंदू सबेता की बात करना हूँ मैं यहां पे ध्यान देना सिंदू सबेता में परशासन का संचालन करने वाला वेक्ति क्या कलाता था? प्रोहित कलाता था कोन करता था राजा करता था ठीक है उसके बाद में सेनानी सेनानी सेनापती को का जाता था सेना पती सेना नहीं को नहीं होता था सेना पती सुत सुत ध्यान देना सुत वेदिक से पता में सुत वैसे तो हम लोग कहां पर लेते हैं बेटे की रूब में लेते हैं लेकिन यहाँ विश्वा समेशा बेटे पर किया जाता है विश्वास हमेशा किस पर किया जाता है वेटे पर किया जाता है इसी कार्ण या सुत का आर्थ का है सार्ती सुत किसको का जाता था सार्ती सार्ती कोन होता है सार्ती होता है रत को हांकने वाला सार्थी कोन होता है रत को हांकने वाला एक राजा का रत हांक रहा है एक राजा के रत को चला रहा है तो इसका मतलब उस पर क्या होना चाहिए विश्वास होना चाहिए विश्वास होना चाहिए विश्वास किस पर किया जाता है पुत्र पर किया जाता है तो सुत का आर्थ हम ग्राम का परमुक भाग दूद्ध भाग दूद्ध भाग मिश्व आगे के सब्दों में भी पढ़ेंगे भाग एक कर था ठीक है आगे पढ़ेंगे तो ये क्या है कर संग्रायक कर संग्रायक और बली हर्त भी क्या था कर का संग्रायन करने वाला ठीक है उसके बाद में संग्रहिता ये क्या होता था, संग्रहित करने वाला, संग्रे करने वाला, संग्रे कौन करता है, को सा अधिकारी करता है, यानि को सा देक्ष था कौन था, को सा देक्ष, उचे कैसे सब्द है, तो इसमें आपको द्यार रखना है, उसके बाद मैं एक बार के लिए इसको देख लो उसके बाद में ग्रीक वेद में वरुन सुक्त मिलता है कौन सा सुक्त है वरुन सुक्त है और वरुन सुक्त में सुन सेफ आक व्याख्यान मिलता है दियान देना सुन सेफ व्याख्यान मिलता है उस सुन सेफ व्याख्यान में ऐसा माना जाता है कि पीता अपनी संतान को बेच सकता है ध्यान देना पीता अपनी संतान को बेच सकता है किशन ऐसा बन सकता है किस व्याख्यान के अनुसार पीता अपनी संतान को बेच सकता है किस व्याख्यान के अनुसार सुन सेफ व्याख्यान के अनुसार किस के अनुसार सुन सेफ ये चीज किस में मिलती है यह चीज मिलती है रिगवेद में मिलती है यानि रिगवेद में वरुन सुप्त है कौन सा सुप्त है वरुन सुप्त है और वरुन सुप्त ये बात कहता है वरुन सुप्त में एक सुन्चे व्याख्यान है रूस व्याख्यान में एक बात लिखे गई है कि पिता अपनी संतान को बेच सकता है पिता अपनी संतान को बेच सकता है ठीक है अगली बात है रिग्वेद की नेक्स्ट बात है रिग्वेद में विग्वेद में मैं कारू हूँ मेरे पिता विशक है मेरे पिता विशक है और मेरी माता उपल पर्तिक्षणी है और मेरी माता उपल पर्तिक्षणी है अब यहां बार इस प्रकार से यह लेन समझे नहीं आ रही है तो यहां सबत समन्ना कारू कारू कार्थ होता है मंतर भीशक भीशक होता है विद्ध्या उपल पर्तिक्षणी होता है पत्थर की चक्की से अनाज बिशने वाली पत्थर की चक्की से अनाज बिशने वाली ठीक है तो देखो रिगवेद में ऐसा क्यों सब्सक्राइगा कि मैं कारू हूँ मेरे पिता विशक है और मेरी माता उपल पर्तिक्षणी है ऐसा कौन से वेद में वर्नित मिलता है यहां पर ध्यान देना मैं मंत्रों का निर्मान करता हूँ ठीक है या मैं मंत्रों का क्या करता हूँ निर्मान मेरे पिता विद्य है और मेरी माता पत्थर की चक्की से अनाज बिशने वाली है तो तो ये सभी के सभी क्या कर रहे हैं, कारिये कर रहे हैं, किस के लिए, आमदनी के लिए, पैसा कवाने के लिए, क्या कर रहे हैं, अलग अलग वेकती हैं, मैं हूं, मेरे पिता है, मेरी माता है, तीनों अलग अलग वेकती हैं, लेकिन आमदनी के लिए क्या कर रहे हैं, कारिये क उसके बाद में नेक्स्ट है देवापी और सांतनु ये दो भाई थे और इन दोनों भाईयों का उले एक मिलता है रिगवेद में देवापी पुरोहित था पुरोहित का अर्थम लोगों नेक्या लिका था मंत्री दिवापी क्या था पुरोहित था जबकी सांतुन क्या था राजा था और इनका जो पंडिजी था या हम बात करें तो वो कौन था विवसिष्ट था तो देवापी वे सांतुन या सांतुन दोनों भाईयों की कता किस वेद में वरनित मिलती है तो रिगवेद में इसका वर्णन मिलता है ठीक है तो एक बार के लिए द्वारा देख लो सुन्षे किसमे मिलता है सुन्षे व्याख्यान सुन्षे व्याख्यान रिगवेद्य मिलता है रिगवेद्य के कौन सी सुप्त में मिलता है वर्ण सुप्त में मिलता है मैं कारू हूँ मेरे पिता विश्यक है मेरी माता उपल प और देवापी और शांतुनु दोनों भाईयों की जो कथा है वो किसमें मिलती है रिगवेद में मिलती है देवापी एक पुरोईत था एक मंत्री था और शांतुन क्या था एक राजा था अब देखूं हम लोग चलते चलते कहतेते हैं कि पत्नी है वो अर्धांगनी होती है पत्नी है वो अर्धांगनी होती है तो इसका वर्णन का आपर मिलता है भी फिर पत्नी है वो अर्धांगनी है आपना चालता है कि टहां लुग आया भीना, घरी सुनू है। तो इसका वर्णन काँ है। ध्यान देना इस बात पे.. की सत्पत, ब्राह्मन-गरंत। सत्पत, ब्राह्मन-गरंत। पहले तो अगर आपने, पीछी केक्सियां में पड़ा है, तो सत्पत ब्राह्मन गरंथ कोंशे वेदगा ब्राह्मन गरंथ हैं। कोंशे वेदगा ये वेए? एको तास। तास में ये आरा है सत्पत। तो कोंशे में? यजुर वेदगा ये क्या है? ब्राह्मन गरंथ है। तो सत्पत ब्राह्मन गरंथ में क्या आगया है कि सत्पत ब्राह्मन गरंथ में पत्नी को पती की अर्धंगी नहीं बताए गया है। किस ब्राह्मन गरंथ के अनुशार किस ब्राह्मन गरंथ के अनुशार पत्नी है वो पती की अर्धंगी नहीं होती है। होगी तो वो क्या है सत्पत ब्राह्मन गरंथ है। उसके बाद में रिग वेद में जाय दस्तम एक सब्द मिलता है। कौन से वेद में रिग वेद में। कौन सा सब्द मिलता है जाय दस्तम। जाय दस्तम। एक सब्द मिलता है कौन से वेद में रिग वेद में। तो जाय दस्तम सब्द का आरत होता है पत्नी ही ग्रह है। यानि पत्नी ही घर है। यानि जिनके घर में पत्निया नहीं होती। तो जाय दस्तम सब्द का आरत है पत्नी ही ग्रह यानि घर है। कौन से सब्द का आरत है जाय दस्तम सब्द का आरत है और किस में बढ़ना है रिग वेद में। रिग वेद में ही अपाला नाम की एक इस्तरी का वर्णन मिलता है या एक महीला का वर्णन मिलता है। ठीक है किसके नाम की अपाला नाम की और इस अपाला का उलेक रिग वेद में किस प्रकार से मिलता है। अपाला का उलेक मिलता है, कि अपाला अपने पिता के साथ मिलके, अपने पिता को कर्सी कारियों में सयोग कर दीती, तो यानि पिता के साथ मिलकर, पिता के साथ मिलकर, अपाला कर्सी कारियों में, कर्सी कारियों में पिता का हाथ बंटाती थी, ठीक है, यस पिती स्वेट्यों मिलता है, रिग वेट बेड में इसका बढ़ना मिलता है, ठीक है, तो ज्यादा से ज्यादा शेयर और लाइक करिया करो, और आगे क्लास को बढ़ाया करो, और next कक्षिया में फिर अपन लोग मिलेंगे इसी के साथ all the best और इसी रिग्वीद सबेता के मुखे महतोबन तत्यों के साथ मिलेंगे ठीक है